उस समय भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी थे। उस समय क्यों नहीं हस्ताक्षर किए? उस समय लोगों को नियुक्ति पत्र क्यों नहीं दिए? यह तेजस्वी यादव जी के दबाव के कारण उनको मजबूर होकर नौकरी देना पड़ा। शिक्षा नीति ये लोग लाए हैं, आप उसको बढ़िया से स्टडी करिए, उसमें गरीब बच्चे जो हैं शिक्षा से वंचित हो रहे हैं। पुरजोर तरीके से समर्थन तेजस्वी जी को मिल रहा है और 2025 में हम लोगों का लक्ष्य है कि अगला मुख्यमंत्री नेता प्रतिपक्ष होंगे। अगर सामाजिक न्याय और सामाजिक विचारधारा, समाजवाद की अगर बात अगर बिहार में अगर किसी के लिए किया जाएगा तो वो हैं राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी। हम लोग प्रशांत किशोर जी को अभी मान रहे हैं कि उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही एजेंडा है कि किस तरह से राष्ट्रीय जनता दल को नीचा दिखाया जाए और उनका रणनीति है कि भारतीय जनता पार्टी को लाभ पहुंचाना। लोग हिंदुत्व और हिंदू की बात करते हैं, थावे मंदिर का जीर्णोद्धार नहीं कर पाए हमारे नेता तेजस्वी यादव जी ने जीर्णोद्धार किया। और प्रशांत किशोर जी, प्रशांत किशोर जी सिर्फ और सिर्फ एक ही काम कर रहे हैं, किस तरह से भारतीय जनता पार्टी का यहाँ सरकार बने, इसी स्ट्रेटजी पे वो काम कर रहे हैं। जो कहता था कि नौकरी देना बिहार में असंभव है, सत्रह महीना में पांच लाख लोगों को रोजगार नौकरी दिए, सरकारी नौकरी दिए, यह किसके कारण हुआ?
नमस्कार, गोपालगंज के राष्ट्रीय जनता दल के सम्मानित जिला अध्यक्ष, बहुचर्चित सामाजिक कार्यकर्ता भाई दिलीप कुमार सिंह जी मेरे साथ हैं और आजकल के बिहार की जो राजनीति है, हालिया राजनीतिक घटनाक्रम पर चर्चा करेंगे, खास करके पीके की जो एक एक चुनौतियां आ रही हैं राष्ट्रीय जनता दल के जो तेजस्वी यादव हैं उनको लेकर के, उस पर विस्तार पूर्वक हम लोग चर्चा करेंगे। तेजस्वी यादव को लगातार जो है चुनौती दे रहे हैं प्रशांत किशोर जी, इस बिंदु पे मुख्य रूप से चर्चा करेंगे। बहुत बहुत स्वागत
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और साथ ही साथ आपके दर्श जितने भी दर्शक हैं उनका भी बहुत बहुत, उनको भी शुभकामना है। आने वाले समय में दशहरा पूजा और दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
प्रशांत किशोर जी लगातार तेजस्वी यादव को चुनौती दे रहे हैं और कह रहे हैं कि चुनौती में सबसे पहला उनका बात है कि तेजस्वी यादव जो है नौवीं फेल हैं। कई मीडिया के साथ ही पूछते हैं कि बार बार आप एक ही शब्द का प्रयोग क्यों करते हैं, तो कहते हैं कि आप अगर पत्रकार हैं तो आपको हम पत्रकार ही ना कहेंगे, आपको वकील नहीं ना कहेंगे। तेजस्वी यादव नौवां फेल हैं तो उनको नौवां फेल ही कहेंगे। बार बार इस शब्द प्रयोग का क्या मतलब है?
देखिए, यह कहीं न कहीं दर्शाता है कि प्रशांत किशोर जी जो पहले काम करते थे, किसी के लिए ब्रांडिंग करते थे, आज भी वो ब्रांडिंग ही कर रहे हैं।
जी।
किसी को नीचा दिखाना, उनकी नियति बन गई है। अरे उनकी अच्छाइयों को भी तो कभी कहिए। अभी हमारे नेता तेजस्वी यादव जी पहले क्रिकेट खेला करते थे, उनकी कप्तानी में विराट कोहली खेले हुए हैं, तो यह भी बोलना चाहिए।
जी। जी।
और नीचा दिखाकर आप अपनी राजनीति या किसको फायदा पहुंचाना चाहते हैं?
नहीं तो भाजपा और जनता दल यूनाइटेड भी तो बड़ी पार्टियाँ हैं बिहार की, उन पार्टियों के लिए कभी कुछ नहीं बोलते, उनका निशाना बस राष्ट्रीय जनता दल परिवार ही है, ऐसा क्यों हो रहा है बार बार?
देखिए, यह तो सभी आम आवाम जो है सभी लोग जानते हैं। प्रशांत किशोर जी के बारे में हम लोग बहुत कुछ नहीं कहेंगे, बस इतना कहेंगे कि जो पार्टी बिहार की सत्ता में 20 साल रही और केंद्र की सत्ता में 10 साल पूरा करके ग्यारहवें साल पूरा करने जा रही हैं, उनकी भी तो कुछ बात करनी चाहिए।
जी।
बात करते हैं हमेशा कभी परिवारवाद की बात, कभी कुछ कभी कुछ, और कभी पढ़ाई लिखाई को, अरे उनकी अच्छाइयों को भी बताइए। हम प्रशांत किशोर जी से कहना चाहेंगे, प्रशांत किशोर जी यह भी लोगों को बताइए कि हमारे नेता जो आदरणीय तेजस्वी यादव जी हैं वह बहुत अच्छे क्रिकेटर रह चुके हैं और उनकी कप्तानी में विराट कोहली जी खेले हैं, यह भी तो लोगों को बताइए। और यह भी बताइए कि सत्रह महीने के कार्यकाल में जो यह केंद्र की सरकार हो या राज्य की सरकार हो, जो कहता था कि नौकरी देना बिहार में असंभव है, सत्रह महीना में पाँच लाख लोगों को रोजगार नौकरी दिए, सरकारी नौकरी दिए, यह किसके कारण हुआ? और जब सरकार भंग हुआ था, गठबंधन टूटा था और एनडीए का शासन हुआ बिहार में, उस समय तीन लाख लोगों के नौकरी का कागज तैयार करवाकर तेजस्वी जी छोड़े थे। अभी छह महीना से ज्यादा समय हो गया, क्या एक भी नियुक्तियाँ हुई? क्यों नहीं हुई? हम पूछना चाहते हैं यह लोगों को, यह जो एनडीए की सरकार है और यह जो भाजपा के लोग हैं, चाहे प्रशांत किशोर जी, प्रशांत किशोर जी सिर्फ और सिर्फ एक ही काम कर रहे हैं, किस तरह से भारतीय जनता पार्टी का यहाँ सरकार बने, इसी स्ट्रेटजी पे वो काम कर रहे हैं। किसी को नीचे, अगर वो भारतीय जनता पार्टी को ऊँचा नहीं दिखाते हैं, इसलिए नहीं दिखा सकते हैं, यह भी रणनीति का हिस्सा है, क्योंकि जनता उनके बारे में जान चुकी है। तो उनका मुख्य उद्देश्य है कि हम,
लालू यादव को भी अध्यक्ष जी, लालू यादव को भी लेकर के लगातार कह रहे हैं कि लालू यादव को केवल अपने पुत्र की चिंता है कि उनका बेटा कैसे बिहार का राजा बन जाए। बिहार के लोगों के पुत्रों की चिंता नहीं है कि बिहार के लोगों के जो बच्चे हैं वे कैसे राजा बने, डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, अच्छे कारोबारी बने, इन तमाम चीज़ों पे राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को चिंता नहीं है।
हम पूछना चाहते हैं कि हमारे नेता जो हैं, आज अगर उनको चिंता नहीं रहता तो बिहार के पाँच लाख युवाओं को नौकरी क्यों दिए होते?
उद्यमी योजना के तहत 10 लाख युवाओं को शून्य ब्याज दर पे आधा सब्सिडी के साथ लोन क्यों दिलवाए होते? गोपालगंज में मेडिकल कॉलेज की स्थापना क्यों कराए होते? आप देख लीजिए कि जो पहले के भारतीय जनता पार्टी के जो स्वास्थ्य मंत्री थे, उस समय पे गोपालगंज का जिला अस्पताल का स्थिति देख लीजिए और हमारे नेता है 500 बेड का अस्पताल जो बन रहा है, भव्य आलीशान भवन जो बन रहा है, उसकी स्थिति देख लीजिए। जब कोई गरीब व्यक्ति अगर अस्पताल में जाता था, पहले की स्थिति देख लीजिए और आ, जो हम हम लोग सत्रह महीना सरकार में रहे उस समय की परिस्थितियों को देख लीजिए। झझवा में ट्रामा सेंटर देख लीजिए, थावे का पर्यटन, यह लोग हिंदुत्व और हिंदू की बात करते हैं, थावे मंदिर का जीर्णोद्धार नहीं कर पाए हमारे नेता तेजस्वी यादव जी ने जीर्णोद्धार किया और सौ करोड़ से अधिक लागत से यहाँ पे काम हो रहा है। देखिए, अगर यह लोग कहते हैं कि उनको पुत्र की चिंता है तो क्या विवेक ठाकुर जी पुत्र किसी के नहीं हैं? सीपी ठाकुर जी के पुत्र हैं।
जी देखिए।
आप यहाँ देख लीजिए, गोरिया कोठी से विधायक हैं, चार बार से उनका चौथा पीढ़ी है।
जी।
यहाँ बरौली में देख लीजिए, बरौली विधानसभा क्षेत्र में जो माननीय विधायक जी हैं, उनके दोनों पुत्र आज विधायक की भूमिका में हैं। गोपालगंज की परिस्थिति को देख लीजिए। आप इस तरह से देखिए, रामविलास पासवान जी का पूरा परिवार रहा है। आज जो हनुमान बने बैठे हैं चिराग जी, वह भी किसी के पुत्र ही हैं।
जी।
क्या उस पर भी बोलना चाहिए ये लोग को?
दूसरा बात, सामाजिक न्याय की जब बात होती है तो आप लोग कहते हैं कि सामाजिक न्याय के पुरोधा हैं लालू यादव। प्रशांत किशोर जी कह रहे हैं कि सामाजिक न्याय जो है जज साहब का था, कर्पूरी ठाकुर का था, ये तमाम लोगों का सामाजिक न्याय था। अगर तेजस्वी यादव को सामाजिक न्याय पे बात करनी है तो किसी ट्यूशन के पास जाकर के पढ़ लें, किसी शिक्षक से पहले सामाजिक न्याय के बारे में पढ़ें, उसके बाद आकर के सामाजिक न्याय पे बात करें। पीके का कहना है कि तेजस्वी यादव को सामाजिक न्याय पे कोई जानकारी नहीं है और सामाजिक न्याय के विषय में तेजस्वी यादव को नहीं बोलना चाहिए, डायरेक्ट चुनौती दे रहे हैं।
देखिए, हम लोग फिर कह रहे हैं कि हम लोग प्रशांत किशोर जी को अभी मान रहे हैं कि उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही एजेंडा है कि किस तरह से राष्ट्रीय जनता दल को नीचा दिखाया जाए और उनका रणनीति है कि भारतीय जनता पार्टी को लाभ पहुंचाना। लेकिन सभी लोग जान चुके हैं, पूरे बिहार की जनता जान चुकी है कि यहाँ पे और किसी को कहने की जरूरत नहीं है। आप गांव-गांव में जाकर पूछिए, अगर सामाजिक न्याय और सामाजिक विचारधारा समाजवाद की अगर बात अगर बिहार में अगर किसी के लिए किया जाएगा तो वो हैं राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी।
उन्होंने सामाजिक न्याय को एक बहुत ही ऊंचाई दिए और समाज के सभी वर्गों को साथ लेकर चलने का उन्होंने काम किया और सभी को आगे बढ़ाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका जितना उनका हो सकता था उन्होंने किया। और आज के समय में आदरणीय तेजस्वी यादव जी उस रथ को आगे बढ़ा रहे हैं।
बिहार में विधानसभा चुनाव 2025 में होने जा रहे हैं। 2025 के चुनाव में क्या लगता है, आप पार्टी के जिला अध्यक्ष हैं, जिला के मालिक हैं गोपालगंज के, क्या लगता है बिहार में किनकी सरकार बनेगी?
देखिए, इसमें कोई भी इफ़ बट नहीं है, किंतु परंतु नहीं है। पूरे बिहार के जो युवा हैं, पूरे बिहार के जो लोग हैं, वो अपना मूड बना चुके हैं, मन बना चुके हैं कि 2025 में तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे और बिहार का कायाकल्प होगा, युवाओं का कायाकल्प होगा, युवाओं के पास रोजगार होगा, नौकरियाँ होंगी, फिर बिहार में खुशहाली का माहौल होगा।
प्रशांत किशोर का कहना है कि बिहार में जो माई समीकरण है उसको मैंने तीतर बीतर कर दिया है, ध्वस्त कर दिया है। किसी भी परिस्थिति में राष्ट्रीय जनता दल बिहार के सत्ता के इर्द गिर्द भटकते हुए भी अब नजर नहीं आए।
देखिए, वो अगर सपना देख रहे हैं तो देखें, हम लोगों का जो समीकरण है और हमारे जो वोटर हैं वो पूर्ण रूप से मजबूती के साथ राष्ट्रीय जनता दल के साथ हैं। और आपको एक और चीज़ हम बता देते हैं कि अभी समाज के सभी वर्गों का एक पुरजोर तरीके से समर्थन तेजस्वी जी को मिल रहा है और 2025 में हम लोगों का लक्ष्य है कि अगला मुख्यमंत्री नेता प्रतिपक्ष होंगे।
मोदी की लहर भी चलेगी सर।
लहर रहता तो आज बैसाखी पे केंद्र की सरकार चल रही है, कोई लहर नहीं है। और यहाँ के जो युवा हैं, पूरे बिहार के युवा हैं, वो चाहे किसी भी जाति, धर्म, समुदाय, संप्रदाय के हैं, सभी लोगों का मन है, क्योंकि तेजस्वी यादव जी ने ही बिहार के युवाओं को नौकरी करना दिखाया है।
स्पेशल पैकेज जो है मिला बिहार को, विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला सर, जिसके लिए नीतीश कुमार कितना नाखून कटवाए, बाल कटवाए, कितना जुन्नत मुन्नत किए, तैयो नहीं मिला इस बार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा। क्या कहेंगे?
देखिए, इसका जवाब तो जदयू के लोग देंगे और माननीय मुख्यमंत्री जी देंगे।
जी।
और जो विशेष पैकेज की बात आप कर रहे हैं, वो विशेष पैकेज सिर्फ घोषणा हुआ था।
जी।
आप बता दीजिए, आप लोग तो मीडिया से हैं, आप बता दीजिए कि कहीं विशेष पैकेज का लाभ बिहार को मिला हो। एक जगह भी, एक विभाग में भी अगर विशेष पैकेज का लाभ अगर बिहार को मिला हो तो हमको बताइए। सवाल ही नहीं उठता है। यह लोग जुमलेबाजी जुमलेबाजी करते हैं, सिर्फ घोषणा करते हैं, काम तो करते नहीं है। आप देख लीजिए केंद्र की सरकार स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में जो यहाँ के लोगों की मूल जरूरत है स्वास्थ्य और शिक्षा, आप बता दीजिए कहीं भी स्वास्थ्य और शिक्षा पे कोई काम हुआ हो। जो नई शिक्षा नीति ये लोग लाए हैं, आप उसको बढ़िया से स्टडी करिए, उसमें गरीब बच्चे जो हैं शिक्षा से वंचित हो रहे हैं।
चलिए गोपालगंज चलते हैं सर। बड़ी चर्चा है कि 2025 में बिहार विधानसभा के जो चुनाव होने जा रहे हैं, उस चुनाव में दिलीप कुमार सिंह जी कहीं से चुनाव लड़ेंगे और बड़ी ज़ोर से चर्चा है, कहाँ तक सच्चाई?
देखिए, हमारे पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता हैं, चाहे बड़ी नेता हैं, कोई भी, हम लोग सिर्फ संगठन के मजबूती के लिए काम कर रहे हैं, संगठन का काम कर रहे हैं और शीर्ष नेतृत्व का जो फैसला होगा हम सभी को स्वीकार होगा। और हम लोगों का एक ही लक्ष्य है, कौन चुनाव लड़ेगा नहीं लड़ेगा इस पे कोई चर्चा नहीं है, सिर्फ एक ही लक्ष्य है कि आने वाले 2025 में बिहार के बेहतरी की खातिर, युवाओं के बेहतरी की खातिर और जो अपराध बढ़े हैं उस अपराध पे अंकुश की खातिर हम लोग नेता अभी के प्रतिपक्ष और आने वाले समय के मुख्यमंत्री के लिए हम लोग संकल्पित हैं कि तेजस्वी यादव को हम लोग मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठाएँगे और बिहार का कायाकल्प होगा, युवाओं को का कायाकल्प होगा और यहाँ के लोगों का कायाकल्प होगा। इस पे हम लोग कोई चर्चा परिचर्चा में सम्मिलित नहीं है। जो भी शीर्ष नेतृत्व का फैसला होगा यह आला कमान का निर्णय है। हम लोग जमीन पे काम कर रहे हैं, लोगों के बीच में रह के काम कर रहे हैं और एक एक व्यक्ति को संगठन से और पार्टी से जोड़ने का काम कर रहे हैं। हमारे नेता के सत्रह महीने के कार्यकाल को हम लोग लोगों तक पहुंचा रहे हैं। सत्रह साल का जो कार्यकाल रहा है एनडीए का, उस कार्यकाल की बारे में बता रहे हैं और अपने उपलब्धियों को बता रहे हैं। तो यह कोई चर्चा का विषय नहीं।
जिस नौकरी की बात आप बार बार कर रहे हैं, राष्ट्रीय जनता दल के बहुत लोग करते हैं उस नौकरी की बात कि तेजस्वी यादव ने अल्प समय में इतने लोगों को नौकरी दी। उस नौकरी की जब चर्चा चली तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि वह नौकरी मेरे हस्ताक्षर से दिया गया था और उस नौकरी को हमने दिया। आप भी सुने होंगे।
सत्रह साल सत्रह साल तक जब एनडीए का सरकार था, उस समय भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी थे।
जी। जी।
उस समय क्यों नहीं हस्ताक्षर किए? उस समय लोगों को नियुक्ति पत्र क्यों नहीं दिए? यह तेजस्वी यादव जी के दबाव के कारण उनको मजबूर होकर नौकरी देना पड़ा, क्योंकि आज भी हम लोग सत्ता में कोई हो, बिहार की अगर सबसे बड़ी कोई पार्टी है तो वह राष्ट्रीय जनता दल है।
एक और बयान अभी देख रहे हैं, पीके कह रहे हैं लगातार कि अगर मेरी सरकार बनती है बिहार में तो शपथ ग्रहण की एक घंटे के बाद जो है बिहार में दारूबंदी कानून को समाप्त कर दिया जाएगा और दारू को खोल दिया जाएगा, शराब बिकने लगेंगी चारों तरफ।
देखिए इस देखिए इस संदर्भ में हम यही कहना चाहेंगे कि नीतीश कुमार जी जो शराबबंदी किए हैं, यह शराबबंदी महज दिखावा है।
जी।
आज घर घर में डिलीवरी मिल रहा है शराब का, और इसमें व्याप्त तरीके से पूरी बड़े पैमाने पे भ्रष्टाचार है और कहीं ना कहीं इस चीज को सरकार भी जान रही है। लेकिन आप देखिएगा प्रतिदिन उन्हीं के पार्टी के कोई ना कोई पकड़ाते हैं। हमारे गोपालगंज में ही आ, उनके पार्टी के प्रदेश के पदाधिकारी संजय चौहान थे। संजय चौहान शराब के साथ यहीं अपना जो बलथरी चेक पोस्ट है वहाँ पकड़ाए थे। पार्टी ने आनन फानन में उनको दल से निकाला। अभी विसूत्री का जो गठन हुआ उसमें फिर संजय चौहान जी फिर उस विसूत्री के सदस्य बने हैं। अब आप समझ सकते हैं कि इन लोगों की मंशा क्या है। हम प्रशांत किशोर जी के बयान पे नहीं जाते हैं, हम सिर्फ यही जानते हैं कि यही नीतीश कुमार जी जब 2005 में इनकी सरकार बनी थी, गली गली में शराब बेचवाने वाले हैं और 2016 में जब शराबबंदी लागू किए तो घर घर में शराब बिकवा रहे हैं। यही नीतीश कुमार जी का शराब के प्रति यह जो उनकी धारणा है। और।
चलिए, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखे तीन तैसी, बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। बात मुझे चुनाव पे करना था। 2025 में जिस प्रकार की चर्चा है, आप लोग भी लगातार प्रयास कर रहे थे यह जानने की आपकी बड़ी जिज्ञासा थी, बड़ी इच्छा थी आपके मन में कि आखिर दिलीप कुमार सिंह जी चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे। दो दिनों पहले हमने एक कयास जो लगाया था अपने चैनल के माध्यम से कि गोपालगंज के सम्मानित जिला अध्यक्ष राष्ट्रीय जनता दल के दिलीप कुमार सिंह जी 2025 के चुनाव में संभावित प्रत्याशी के रूप में आ रहे हैं सामने, तो सच्चाई है इसमें। और अध्यक्ष जी का भी कहना है, अध्यक्ष जी मेरे बाजू में तशरीफ रखे हुए हैं, इनका कहना है कि अगर पार्टी का आला कमान मुझे आदेश देता है कि दिलीप जा करके यहाँ से लड़ जाओ तो मैं लड़ जाऊँगा। बस ज़रूरत है, इंतजार है केवल राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो के एक इशारे की, एक प्रतीक्षा की। बहरहाल दिलीप कुमार सिंह जी के साथ आप मुझे मेरे पेज पे देख रहे हैं, कमेंट करेंगे और अपने विचारों से, अपने सोच से अवगत कराएंगे कि दिलीप कुमार सिंह जी को आप सुन रहे थे, इनको देख रहे थे, आपके मन में किस प्रकार के भाव उत्पन्न हो रहे हैं, कैसे प्रेम हिलोरे मार रहे हैं, कमेंट करेंगे। तब तक के लिए तमाम मित्रों को सादर सीताराम।